नमस्ते, मैं Abhinav Lighthouse Souls से आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में बताना चाहता हूँ कि एक अलग-अलग stages ऑफ awakening कौन से होते हैं, ठीक है। नाउ इसमें मुझे इंस्पिरेशन मिली थी बुक जो Zero Limits हैं, उसमें Joe Vitale हैं, उन्होंने बहुत अच्छे से इसको डिस्क्राइब किया है, तो उससे मैं इंस्पायर्ड होकर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। लेकिन मैंने उसमें अपना ट्विस्ट डाला है, स्पेशली मैंने जो मेरा जो awakening जर्नी है, मेरा जो, अ, spiritual awakening हुआ है, तो वो जर्नी के रिस्पेक्ट में मैं अपना पर्सपेक्टिव शेयर करता हूँ। देखिए, कई बार क्या होता है, कोई spiritual knowledge किसी एक पर्सन को बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है, कोई और पर्सन को वही spiritual knowledge समझाने जाएँगे उसका पूरा पूरा बाउंसर जाता है। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज सोल लेवल पे क्या होता है, धीरे धीरे अवेकन, हर सोल का awakening का एक प्रोसेस है, ठीक है। हर कोई हम हर कोई एक जर्नी में है, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि आप स्पिरिचुअल हो, आपको लगता है दूसरा पर्सन स्पिरिचुअल नहीं है, नहीं, वो अपने उस जर्नी में है, ठीक है। तो हम किसी को भी ऐसा नहीं बोल सकते कि भाई मैं, एंड सबसे वर्स्ट जो, जो type of ego is spiritual ego, कि भाई मैं एक लेवल पे हूँ और दूसरा पर्सन उस मेरे लेवल पे नहीं है, स्पिरिचुअल लेवल पे नहीं है। नहीं, दैट्स रॉन्ग। हर कोई अपनी जर्नी में है। तो अब वो कौन-कौन सी stages है उस पर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक ट्रायंगल बना रहा हूँ, आई होप आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। आ, तो ये जो जैसे ये है, मैंने एक ट्रायंगल बनाया है, ठीक है। मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। तो ये जो है ना नीचे वाला एक, ठीक है, विक्टिम, ठीक है, ये पहला एक लेवल है जिसमें पर्सन क्या होता है, वो अपने आप को विक्टिम समझता है, ठीक है। देखिए, हम लोग सब क्रिएटिव बीइंग्स है, we are all mirror image of God, ठीक है। जैसे गॉड ने हमको क्रिएट किया है, वैसे हम, हमारे थॉट्स के अंदर पावर होता है क्रिएट करने का। लेकिन, लेकिन जो पहला स्टेज है जहाँ पे विक्टिम है, तो वो क्या पर्सन अपने आप को विक्टिम समझता है कि मेरे साथ लाइफ में बुरा हो रहा है, मेरे साथ लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स है, ठीक है। तो वो पर्सन भी क्रिएटिव बीइंग है, उसके अंदर भी वही क्रिएटिव पावर है जो हर एक किसी में पावर है, जो एक may be spiritually high person में भी जो पावर है, क्योंकि थॉट्स, हर पर्सन के थॉट्स एनर्जी रहती है जिससे वो क्रिएट कर सकता है। तो वो अपने लिए अनकॉन्शियसली क्रिएट कर रहा है, ठीक है। एक तो मैं आता हूँ सेकेंड लेवल पे, लेकिन वो पर्सन क्या है, अपने थॉट्स से जो, अ, अ, अपना विक्टिम थॉट्स है, उससे वो अनकॉन्शियसली अपने लिए वही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस अपने लाइफ में क्रिएट करते रहता है, करते रहता है, करते रहता है, जब तक कि वो रियलाइज़ नहीं, नहीं करता कि मैं इससे बड़ा हूँ, मैं अपने प्रॉब्लम्स से बड़ा हूँ, ठीक है। तो जब वो रियलाइज़ कर देता है तब वो आ जाता है सेकेंड स्टेज में। सेकेंड स्टेज क्या है?
सेकेंड स्टेज है एम्पावरमेंट, ठीक है। सेकेंड स्टेज एक स्टेज है जहाँ पे वो इंडिविजुअल रियलाइज़ करता है कि मैं अपनी रियलिटी खुद क्रिएट करता हूँ, ठीक है। देखिए ये जो सामने मैं सब जो देख रहा हूँ वो सब एक इल्यूजन है, ठीक है। मैंने अपने थॉट्स से ये रियलिटी क्रिएट की है, अपने कुछ एक्सपीरियंसेस मुझे लर्न करने हैं, उसके हिसाब से मैंने अपनी एक रियलिटी क्रिएट की है, अपने जिसको बोलते हैं सोल कॉन्ट्रैक्ट्स, ठीक है, हाईएस्ट गुड पाथ, जो मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है वो आप देख सकते हैं। तो मैं अपनी रियलिटी जब मुझे समझ में आता है कि मैं अपनी रियलिटी अपने थॉट से क्रिएट कर सकता हूँ, तो देन मेरे अंदर ये थॉट आता है कि क्यों ना मैं कॉन्शियसली अपनी रियलिटी अपने लिए क्रिएट करूँ। यहाँ पे क्या चीज़ें आ जाती है, यहाँ पे आपका आ जाता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। आप क्या करने लगते हो, आप कॉन्शियसली मैनिफेस्ट करने लगते हो, एफर्मेशंस, विजुअलाइजेशंस, जो भी ये सब लॉ ऑफ अट्रैक्शन वगैरह सब रहता है, ये सब करके आप अपने लिए क्रिएट करते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है, ठीक है, कि जब आप अपने लिए चीज़ें क्रिएट करते हो तो आपको नहीं पता आपके हाईएस्ट गुड में क्या है। हाईएस्ट गुड पाथ मैंने अलग से वीडियो बनाया है, soul contracts and highest good path, आत्मा के अनुबंध और उच्चतम अच्छा मार्ग, इस पर अलग से वीडियो बनाया है। आपके हाईएस्ट गुड में क्या है आपको नहीं पता, लेकिन आप में वो एबिलिटी आ जाती है कि भाई मुझे पता है मैं अपने थॉट से अपनी रियलिटी क्रिएट करता हूँ, तो मुझे इतने साल में ये चाहिए, मुझे अपने इतना इनकम चाहिए, इतना सब चाहिए, और उसके लिए आप भिड़ जाते हो, ठीक है। यहाँ पे तो पर्सन विक्टिम है, उसको वो अनकॉन्शियसली क्रिएट कर रहा है अपने लिए, अपने लाइफ में जो भी सिचुएशंस। यहाँ पर्सन अपने लाइफ में कॉन्शियसली क्रिएट कर रहा है, ठीक है। मतलब कैसा कि ये पॉइंट ए है, ठीक है, और वो डिसाइड कर देता है कि ये मेरे को बी पे जाना है, ठीक है, सॉरी ये यहाँ से दिख नहीं रहा होगा, ए से बी पे जाना है, तो वो सारा लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगाता है, कॉन्शियस मैनिफेस्टेशन करता है, अलग-अलग रूटीन्स जो कहते हैं ना, वो सब करके उसको ए से बी पे जाना है। लेकिन इससे आगे जो स्टेज है, अब उसको जब फर्दर awakening उसका होता है, जब उसका सोल, सोल इवोल्यूशन फर्दर होता है, तब उसको ये रियलाइजेशन आने लगता है कि ये जो बी पॉइंट मैंने चूज़ किया है कि मुझे बी पॉइंट पे जाना है, क्या ये बी पॉइंट मेरे लिए हाई, मेरे हाईएस्ट गुड में है? ऐसा तो नहीं कि मेरे हाईएस्ट गुड में पॉइंट सी हो, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ कि मुझे 1 लाख रुपया महीना कमाना है, उसके लिए मैं सब कुछ जोड़ तोड़ कर रहा हूँ, एफर्मेशन, विजुअलाइजेशन सब कर रहा हूँ, पता चला मेरे को पॉइंट सी पे जाना हो, या करेंटली लाइफ में जो मैं हूँ, जहाँ पे मैं हूँ, हो सकता है वो मेरा हाईएस्ट गुड है, जो प्रॉब्लम मैं देख रहा हूँ वो मेरे हाईएस्ट गुड के लिए हो रही है। तब जब उसको रियलाइजेशन आता है, तब वो स्टेज होता है थर्ड स्टेज, वो स्टेज हो जाता है फॉरगिवनेस, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अभी इसको एक और एनर्जी से समझते हैं, ठीक है, बढ़िया है, ठीक है। कैसे समझते हैं? जब मैं बॉर्न हुआ, जब मैं in not in this world, जब मैं बॉर्न हुआ, बिगिनिंग ऑफ द क्रिएशन, जब मैं भगवान ने मेरे को एक मिरर इमेज में क्रिएट किया, it's like a child that got separated from his father, ठीक है। अब वो चाइल्ड घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, पहले तो वो अनकॉन्शियसली, अनकॉन्शियसली इधर उधर घूम रहा है, ठीक है, वो अपने फादर से सेपरेट हो गया, ठीक है, तो सेपरेशन का पेन कहीं ना कहीं उसके अंदर है, ठीक है। Father is the absolute, the Brahman, the divine intelligence, जो भी गॉड, जो भी आप बोलना चाहो, ठीक है। चाइल्ड इज दैट ह्यूमन, अलग अलग योनियों में भटक रहा है, ठीक है, अनकॉन्शियसली भटक रहा है, ह्यूमन बर्थ में मिला लेकिन उसने वेस्ट कर दिया अनकॉन्शियसली, ठीक है। फिर उसको रियलाइज़ हुआ कि हाँ अब मेरे अंदर पावर है, मैं थॉट, थॉट, थॉट से मैं क्रिएट कर सकता हूँ अपनी रियलिटी, तो वो रियलिटी क्रिएट करने, नए नए टॉयज क्रिएट करने लगा, मैनिफेस्टेशन करने लगा, ठीक है, अपने लिए टॉयज़ क्रिएट करना। फिर एक स्टेज आती है जब वो उन टॉयज़ से बोर हो जाता है और उसको रियलाइजेशन आता है कि मुझे, उसको लॉन्गिंग होती है भग, भगवान उसके फादर के प्रति, उसको अपने फादर की याद आती है और उसको लॉन्गिंग होती है कि नहीं अब मुझे घर जाना है, मैंने बहुत घर से दूर निकल गया हूँ, सब कुछ एंजॉय किया है, लेकिन अब मुझे वापस मेरे फादर के पास जाना है। तो वो ये स्टेज होती है थर्ड स्टेज। आप इसको फॉरगिवनेस भी बोल सकते हो, आप इसको सरेंडर भी बोल सकते हो, सरेंडर, ठीक है। ये स्टेज है, है जहाँ पे आप बोलते हो कि मैं सरेंडर करता हूँ, ठीक है, जो कुछ भी मैंने अभी तक क्रिएट किया, ठीक है, जैसे जो होओपोनोपोनो में मैंने अलग से वीडियो बनाया है, यहाँ पे मैं होओपोनोपोनो यूज़ करता हूँ, ठीक है, जहाँ पे मैं फॉरगिवनेस माँगता हूँ कि भगवान मैंने जो इतना सारा मेमोरीज़ का माउंटेन क्रिएट करके, मेमोरीज़ क्या, जो भी मेरे सबकॉन्शियस में जो पैटर्न्स है जो मुझे आपसे दूर रख रहे हैं, मैं वापस बोलता हूँ भगवान मैंने जो इतना सब क्रिएट करके रखा, मेरे जो भी फ्री विल से मैंने कर्मास क्रिएट करके रखे हैं, जिसकी वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ, मैं आपके पास नहीं हूँ, मैं आपके साथ नहीं हूँ, मैं आप में मर्ज नहीं हूँ, मैं आपसे अलग हूँ। ये सा बेसिकली मैं आज भगवान से अलग क्यों हूँ? सिंपल सोचो आप इस वक्त जो आप सुन रहे हो, मैं भगवान से अलग क्यों हूँ? बिकॉज मेरे और भगवान के बीच में क्या है, ये मेमोरीज, ये पैटर्न्स जो मेरे अंदर प्ले आउट होते रहते हैं थॉट्स के रूप में, वही मुझे भगवान से अलग रखते हैं ना। अगर ये मेमोरीज क्लियर हो गए, सारे मेमोरीज पैटर्न्स वैनिश हो गए, बस मैं भगवान, मैं और भगवान अलग नहीं हैं। लेकिन मैंने जो अपने लिए इतना कचरा इकट्ठा करके रखा ना, मेरे लाइफ टाइम्स का जो कचरा है वो मुझे अलग है। तो मैं इस स्टेज पे, थर्ड स्टेज में आने के बाद अब मैं सोचता हूँ भगवान मुझे और चीज़ें एक्यूमुलेट नहीं करनी है और मैनिफेस्टेशंस नहीं करने हैं, मुझे बस आपके पास वापस आना है। तो मैं फॉरगिवनेस ट्राई करता हूँ, ठीक है। मैं स्टार्ट करता हूँ फॉरगिवनेस, भगवान को ये फॉरगिव, ये बोलना कि भगवान मैं सॉरी फील करता हूँ, मुझे प्लीज़ फॉरगिव करो कि मैंने ये मेमोरीज अपने लिए इकट्ठे करके रखे, मैंने अपने को खुद आपसे दूर किया है, मैंने अपने को खुद आपसे दूर किया है और अब मुझे वापस आपके पास आना है, ठीक है। तो ये स्टेज हो गई फॉरगिवनेस। यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं हो ओ पोनो पोनो करके एक बहुत ही ब्यूटीफुल फोर वर्ड प्रेयर है I am sorry please forgive me I love you I thank you ठीक है? ये तो एक जस्ट प्रेयर है होओपोनोपोनो एक बहुत अच्छी प्रेयर है। नॉर्मली भी अगर एक पर्सन सरेंडर वाली फीलिंग में आ जाता है, जिसे शरणागति जिसको बोलते हैं, कि एक हर हर लाइफ में, हर मोमेंट में वो सरेंडर करते रहते हैं, ठीक है? कि भगवान आप ही हो यू आर आप ही पूरा सृष्टि चला रहे हो तो मैं कौन हूँ? आप जब इतने बर्ड्स को, इतना सब प्लांट्स को, सबको आप खाना, तो मुझे क्या चिंता करनी है? मेरे, मेरी, मैं पूरी तरह से आपको सरेंडर मतलब हम अपने सारे काम करेंगे एट द सेम टाइम एक सरेंडर माइंडसेट रखेंगे या फॉरगिवनेस का माइंडसेट रखेंगे। ये होता है third stage. And fourth stage जो है हाईएस्ट स्टेज, आप उसको प्रेजेंस बोल सकते हो, आप उसको बीइंग बोल सकते हो, आप उसको अवेयरनेस बोल सकते हो, ठीक है? मतलब एक बार वापस कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। पहला है कॉन्सेप्ट विक्टिम विक्टिम स्टेज, ठीक है? सेकंड एम्पावरमेंट, जहाँ से मैं बोलता हूँ मैं ए से बी, मुझे, मैं ए पे हूँ और मैं खुद डिसाइड करता हूँ कि मुझे बी पे जाना है, ठीक है? थर्ड स्टेज पे मैं रियलाइज़ कर देता हूँ कि भाई मुझे नहीं पता मेरे लिए बी सही है या सी सही है, मैं भगवान को सरेंडर कर सकता हूँ, कर देता हूँ और भगवान को बोलता हूँ कि आप ही मुझे ड्राइव करो। मैं एक तरह से जैसे being like a sheep, you know, Jesus को मैं बोलता हूँ कि जीसस या जो भी भगवान, जीसस और whoever God, you be the shepherd and you take me, ठीक है, जहाँ आप उनको लेके जाना है। वो पॉइंट हो गया सरेंडर, जहाँ पे मैं ये सारे एल ओ ए वगैरह सब भूल जाता हूँ और इस स्टेज पे ए पॉइंट पे ही मैं डीप सरेंडर करना स्टार्ट करता हूँ। एंड फोर्थ इज प्रेजेंस, जहाँ पे मैं कंटिन्यूअसली एट एवरी मोमेंट मैं एक प्रेजेंस में रहता हूँ, ठीक है। जब मैं प्रेजेंस में रहता हूँ तो होता क्या है, ठीक है, माइंडफुलनेस, ठीक है, इसको माइंडफुलनेस प्रैक्टिसेस, माइंडफुलनेस, ठीक है। माइंडफुलनेस मतलब मैं प्रेजेंस मतलब मैं इस मोमेंट में हूँ, ठीक है, कंप्लीटली इस मोमेंट में। जब मैं इस मोमेंट में कंप्लीटली रहता हूँ, मैं पास्ट और फ्यूचर में रहता हूँ। देखिए पास्ट और future is mind, is time. जब मैं इस मोमेंट में आ जाता हूँ, that means I am, I put an end to the world, I put an end to time, ठीक है। और मैं then God's energy flows through me, ठीक है, then I am totally in present moment and God's energy, हाँ जितना मेरा प्रारब्ध कर्म है वो मुझे पूरा फुलफिल करना पड़ेगा, ठीक है। इट्स नॉट कि मैं प्रेजेंट मोमेंट में आ गया तो I am out of this world, खत्म, I am merged with the divine, नहीं, जो मेरा प्रारब्ध कर्म है इतने लाइफ टाइम्स का वो मुझे, बट मैं नया कर्म क्रिएट नहीं करता हूँ और मैं पूरी तरह से भगवान की एनर्जी मेरे अंदर फ्लो होने लगती है, ठीक है। तो आई होप ये चार stages हैं। देखिए ये चीज़ें बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ये चीज़ें वर्ड्स में कई चीज़ें एक्सप्रेस करने का, अ, करना इट्स नॉट ईजी, बट मैंने सिर्फ ट्राई किया है। आई होप सो आपको एक थोड़ा सेंस आया होगा। इसलिए कई बार कहते हैं कि आप कोई बंदा ये स्टेज में है, उसको ये स्टेज का नॉलेज वो सुन रहा है, उसको समझ में ही नहीं आएगा, पूरा पूरा बाउंसर जाएगा। कोई बंदा अगर ये स्टेज पे है ठीक है? ये स्टेज पे कोई बंदा है और उसको ये स्टेज का आप नॉलेज दे रहे हो तो उसको उसका रेलेवेंस नहीं फील होगा। इसलिए इट्स इंपॉर्टेंट कि वो बंदा किस स्टेज में है। एक और चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ दोस्तों यहाँ पे अपने एक्सपीरियंस से, जैसे जैसे आप आप लेवल अप जाते रहते हो, अब ज़रूरी नहीं है आप ये लेवल से आपको ये लेवल पे जाना है, ये लेवल से ये लेवल, ये कोई ऐसा ये कोई ऐसा रूल बुक नहीं है, ठीक है। कई लोग यहाँ पे होते हैं, जैसे एकहार्ट की लाइफ, एकहार्ट टॉल जो हैं, पावर ऑफ नाउ जिन्होंने लिखी है, उनको इस लाइफ में थे वो विक्टिम की लाइफ में, लाइफ में इतनी सफरिंग बढ़ गई कि उन्होंने एक दिन डिसाइड किया कि मैं और सफरिंग नहीं चाहता हूँ, मैं अपने लिए और सफरिंग क्रिएट नहीं करूँगा। So from here he went directly to here, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपको ये स्टेप बाय स्टेप ही चलना है। और देखिए एक और चीज़, ये चीज़ ये चीज़ आप फोर्स नहीं कर सकते। मैं अपनी लाइफ से बोल सक, बोल, बोल रहा हूँ। लाइफ में मेरे मेरी पर्सनल लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम्स मैंने देखे, तो I move from victim to this stage, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते हो कि हर एक की लाइफ का अपना अलग है। कोई एक गुरु के कांटेक्ट में आ जाता है और वो एकदम से उसके अंदर एक स्पार्क आ जाता है, कोई कुछ पढ़ लेता है एकदम से और उसके अंदर वो एक स्पार्क आ जाता है, या कोई है जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स एक प्रेशर कुकर सिचुएशन में जाता है and then he realises presence, ठीक है। तो हर एक का अपना एक अलग वे है, अपनी स्पिरिचुअल जर्नी अलग है। हाँ ये है कि आप एक एक टाइम पे मे बी दो stages में भी रह सकते हो, ठीक है। और और आप क्या है, किसी चीज़ को फोर्स नहीं, कोई स्पिरिचुअल नॉलेज आप फोर्स नहीं कर सकते हो कि भाई मुझे, देखिए एक और चीज़ ये है, नॉलेज भर भर के पड़ा है, ठीक है। नॉलेज आपको ऐसा ऐसा नॉलेज है जो आप जैसे स्पिरिचुअल जर्नी में आगे जाते हो ना, तो आपको अपने आप वो पोर्टल्स ओपन होने लगते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ठीक है। मैं जब यहाँ इस जर्नी में होऊँगा तो हो सकता है मुझे वो नॉलेज पता भी नहीं है। जैसे मैं अपनी अपना अपना अवेयरनेस लेवल बढ़ाता हूँ, ऑटोमेटिकली मुझे ऐसे ऐसे बुक्स मिले, ऐसे ऐसे नॉलेज मिला जो मैं बोला अरे ये नॉलेज भी होता है क्या, और मे बी मुझे नहीं पता। जैसे मैं अपनी अवेयरनेस लेवल बढ़ाऊंगा तो मुझे किस लेवल का, देखिए नॉलेज भी क्या होता है, गुरु भी आपके लाइफ में कब आते हैं, आपका आपका गुरु आपके अंदर है, आपका गुरु आपके अंदर है, कोई बाहर गुरु नहीं है। वो आपका अंदर का गुरु ही बाहर के गुरु के रूप में मैनिफेस्ट होता है। तो आप मेरे लाइफ में मल्टीपल गुरुज रहे, ठीक है। बुक्स जिसको पावर ऑफ नाउ करके जो बुक है वो मेरी गुरु रही, लॉज ऑफ स्पिरिट वर्ल्ड, उसमें मैंने एक चार पार्ट सीरीज बनाई है। वो मुझे हर चीज़ मेरे को उस टाइम पे मिली जब मुझे वो ज़रूरत थी, मतलब मेरी अवेयरनेस लेवल उतनी आ गई। अब पावर ऑफ नाउ अगर मैंने दस साल पहले पढ़ी होती, मुझे उसका हेड एंड, बिकॉज मैं वो इस स्टेज में था, मुझे उसका हेड एंड टेल भी समझ में नहीं आता उस बुक का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट थिंग इज, हमको किसी भी चीज़ को फोर्स नहीं करना है, हर चीज़ को अपनी गति से होने दो। आप अपना नॉर्मल मेडिटेशन, इनर वर्क, अपने प्रैक्टिसेस चालू रखो, धीरे धीरे आपका अवेयरनेस लेवल बढ़ेगा, धीरे धीरे जो नॉलेज के पोर्टल्स धीरे धीरे ओपन होंगे, ठीक है। तो आई होप ये पर्सपेक्टिव आपको थोड़ा यूजफुल लगा हो। आपको कुछ भी क्वेरीज कमेंट्स होंगे प्लीज़ मेंशन कीजिए कमेंट सेक्शन में। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। God bless you, thank you so much.